Hello friends, welcome to our channel mathematics success. हम लोग यहाँ पर देख चुके थे क्या चालन बैंड में इलेक्ट्रॉनों का सांद्रण ये रहा और संयोजी बैंड में कोटरों का सांद्रण ये रहा। ठीक है, ये दोनों टॉपिक हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। उम्मीद करते हैं आपने करा भी होगा और आपको समझ में भी आया होगा। ठीक है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो जा कर के देख लीजिए, दो वीडियो से पहले वाली जो हैं, ठीक है, वो क्लासेस आपकी यही दोनों टॉपिक हैं। ठीक है, एक एक सिंगल सिंगल टॉपिक हर एक वीडियो में कवर किया गया है और आप प्लेलिस्ट में भी जाकर देख सकते हैं। सारे प्लेलिस्ट में ऐड नहीं है वीडियो, मैं भी ऐड कर दूंगी। ठीक है, और जो ऐड हैं वो आप देख लीजिए, बाकी आप क्लास वन डाल के सर्च करेंगे तब भी आपको मिल जाएगा। ठीक है, physics थर्ड पेपर, ये पेपर आपका सब्जेक्टिव है तो इस वजह से हम लोग पूरा सब्जेक्टिव टाइप ही पढ़ रहे हैं। अगर बाद में ऑब्जेक्टिव हो जाएगा तब तो कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन अगर सब्जेक्टिव ही रहा तब आपको दिक्कत हो सकती है अगर आप तैयार नहीं करेंगे तो। ठीक है, इसलिए आप लोग साथ में पढ़ते चलेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे क्या, आज हम लोगों को पढ़ना था यहाँ पे संयोजी बैंड में कोटरों का सांद्रण यहाँ पे हो गया था और निज अर्धचालकों में फर्मी ऊर्जा। ठीक है, निज अर्धचालकों में फर्मी ऊर्जा आज हम लोग देखेंगे। ठीक है, निज अर्धचालकों में फर्मी ऊर्जा क्या है, निज अर्धचालक क्या होते हैं आपको पता है। देखिए, अर्धचालक का मतलब होता है कि ऐसे जो है आ, मतलब जैसे पहले तो सुचालक समझ लेते हैं। सुचालक वो होते हैं जिनमें विद्युत का प्रवाह हो सकता है, कुचालक जिनमें विद्युत का प्रवाह नहीं होता है। ठीक है, अर्धचालक इन दोनों के बीच की स्थिति है, जो सुचालक चीज़ें और कुचालक दोनों के बीच की स्थिति जो होती है वो अर्धचालक है। मतलब ऐसे कुचालक जिनमें कुछ अगर अशुद्धियाँ मिला दी जाएं तो वो चालक का काम करते हैं। ठीक है, तो जो है उन्हीं को अर्धचालक कहते हैं। आ, कल से नेट बंद था और हम यहाँ लखीमपुर हमारे पड़ोस में पड़ता है सीतापुर में, तो इस वजह से सीतापुर में भी नेट बंद है। तो आप लोगों को पता ही है कितना ज़्यादा सब हुआ है, तो उसी चक्कर में इसी वजह से आपकी वीडियो जब <laughs> नेट ऑन हुआ तभी आई। ठीक है, तो आप लोग हाँ उम्मीद करेंगे तब देखते रहेंगे, जब <laughs> आएगी तब तक वीडियो जब जब आपको मिल जाएगी तब तक आप पढ़ लीजिए और जितनी ऑलरेडी पढ़ी हैं वो पढ़ते रहिए। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे हम लोगों ने मान लिया चूँकि निज अर्धचालक में इलेक्ट्रॉन और कोटर सांद्रण परस्पर क्या होते हैं, समान होते हैं। ठीक है, निज अर्धचालक में तो एन आई बराबर एन बराबर पी, ठीक है, मान लिया। तो ये ये दोनों फॉर्मूले आप पीछे पढ़ के आए हैं। ठीक है, तो इसलिए मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। मतलब संयोजी बैंड में कोटरों का सांद्रण और चालन बैंड में इलेक्ट्रॉनों का सांद्रण इक्वल कर दिया। ठीक है, देखिए फॉर्मूले आपको एक बार दिखा देते हैं। ये देखिए, एक फॉर्मूला ये था, ठीक है, ये इधर जो लिखा हुआ है ये, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला, और इधर जो दूसरी साइड लिखा हुआ है ये वाला, ये चालन बैंड वाला था, ठीक है, वो दूसरी साइड लिखा हुआ है। तो उम्मीद करते हैं आपको इतना समझ में आ गया होगा कि ये हमने क्यों लिखा है, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन और कोटर के सांद्रण बराबर होते हैं, इसलिए चालन बैंड में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कोटर बैंड वो संयोजी बैंड में कोटरों की संख्या के बराबर होगी, ठीक है, ये लिख दिया। अब क्या करना है आपको, यहाँ देखिए, यहाँ ई फॉर इलेक्ट्रॉन है, एच फॉर होल होता है, ठीक है, कोटर। तो यहाँ से हमने देखा जो जो कट रहा है टू पाई की whole power three by two, ये भी इधर भी है, इधर भी ये हट गए, ठीक है, के टी भी गए, के टी की होल पावर थ्री बाई टू गए, एच एच भी गया यहाँ से, तो बचा हमारा इधर क्या बचा, एम ई की होल पावर थ्री बाई two, इधर एम एच की होल पावर थ्री बाई two, ठीक है, और ये वाला टर्म ई वाला, ये ई ई वाला, ठीक है। अब क्या किया हमने, ई वाला, ये ई वाला टर्म ऐसे ही रखा, इस वाले को आपको पता है जब भी कोई चीज़ इंटू में होती है दूसरी साइड जाती तो वो अपॉन में चली जाती है, ठीक है। तो हमने इधर इसको भेजा तो यहाँ पे अपॉन में भेज दिया, इस वाले को टर्म को इसके नीचे आया, ये अपॉन में चला आया, और इधर M H upon M E इस वाले को इधर भेज दिया। आपको पता है कि अगर अगर मान लो दो की पावर तीन हो, नीचे तीन की पावर तीन हो, तो आप दो बटे तीन की होल क्यूब लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते, लिख सकते हैं ना। वैसे ही यहाँ भी एम एच, यहाँ क्या था, एम एच की पावर थ्री बाई टू था और अपॉन में एम ई की whole power three by two था। तो जब दोनों की power three by two three by two है तो आपको पता है इसको पूरा एक में करके मतलब M H upon M E की whole power three by two लिख देंगे, ठीक है, वही लिखा है। जब आप इसको खोलेंगे तो फिर से अलग अलग आ जाएगा। तो यहाँ से अब आपको पता है, हमने आपको इससे पहले भी बताया था कि अगर एक्स वन अपॉन एक्स लिखा है तो अगर इस इस एक्स को ऊपर ले जाना होता है तो एक्स की वैसे पावर वन है, यहाँ लिखी नहीं जाती, वन पावर कभी लिखी नहीं जाती। तो अगर हम एक्स को ऊपर ले जाएं तो पावर माइनस वन हो जाएगी या नहीं। यहाँ जैसे x upon x one upon x square हो तो ये ऊपर जाता है, एक्स की पावर माइनस टू हो जाती है ना। तो बस वही करना है, यहाँ भी कुछ नहीं करना है, बिल्कुल एज it is जैसे वहाँ पे था, ठीक है, बिल्कुल वैसे ही यहाँ भी सॉल्व करना है। ये देखिए यहाँ पे ये था, हम खाली पावर लिख रहे हैं, आप यहाँ से समझते रह गए। ई की पावर क्या था, E F minus E C upon में के टी, ठीक, ये था। इस वाले ई को जब हम लोग ऊपर लेके गए तो क्या हो गया, minus E V minus E F upon K T. अब ध्यान दीजिएगा, ये वाला तो ई की पावर ई एफ माइनस, ठीक है, ये वाला E C upon K T ऐसे ही रहा। इधर क्या हुआ, साइन चेंज हो गया, माइनस का ई वी, जब माइनस अंदर खोलेंगे तो आपको पता है अंदर के साइन चेंज होते हैं, प्लस का ई एफ हो गया अपॉन के टी, ठीक है, इतनी चीज़ें क्लियर। अब आप ध्यान से देखेंगे ज़रा, जब हम यहाँ से ई एफ, ठीक है, यहाँ ई एफ ये वाला लिख रहे हैं, माइनस ई सी और इधर से minus E V plus E F. देखिए ये सभी एक उसमें आ जाएंगे, इसके अपॉन में के टी आ जाएगा। अब आप देखिए एक ई एफ ये है, ठीक है, मैं दूसरा कलर यूज़ कर लेती हूँ। एक ई एफ ये है आपका और दूसरा ये है, ठीक है। तो ई एफ और ई एफ कितना हो गया, टू ई एफ हो गया या नहीं, टू ई एफ हो गया, माइनस ई सी और माइनस ई वी, इतना आया ना, यही आया। देखिए यहाँ पे यही लिखा हुआ है या नहीं, ठीक है। ये कैसे आया इतना समझ में आपको आ गया, आपको पता है, यहाँ तक समझ में आया होगा। आगे देखते हैं, इतना तो आ गया है ना, फिर भी कोई दिक्कत हो तो नीचे कमेंट कर देना। अब आपको हम बताते हैं क्या, जब भी आपको पता है कि अगर अगर लिखा है मान लो ई की power two is equals to seven लिखा हुआ है, मान लेते हैं, ठीक है। तो आपको पता है जब दोनों तरफ अगर हम लॉग ले लें, इधर भी इधर भी, ठीक है, तो ये पावर आपको पता है आगे आ जाती है, मतलब अगर लॉग के साथ में किसी की भी पावर में लिखा होता है तो वो आगे आ जाती है। टू लॉग ई बराबर लॉग सेवन हो जाता है। आपको पता है कि लॉग का बेस ई होता है, जब भी बेस दोनों सेम होते हैं, ठीक है, जब बेस और ये यहाँ का नंबर सेम होता है तो वैल्यू वन होती है। अगर जैसे यहाँ पे बेस इसका सेवन हो, यहाँ भी सेवन है, ठीक है, तो ये वैल्यू वन होगी। अब यहाँ एट हो तो वैल्यू वन नहीं होगी, लेकिन अगर यहाँ भी एट हो, ठीक है, दोनों जगह सेम वैल्यू हो तो वैल्यू वन हो जाती है। इतना ध्यान रखेंगे। अब देखिए यहाँ भी और कुछ नहीं हुआ है, जब हम दोनों तरफ लॉग लेंगे, इधर भी लॉग ले लिया और इधर भी लॉग ले लिया, पावर आगे आ जाएंगी, इसकी पावर ये पूरी आगे आएगी, इधर आएगी कि नहीं, ये देखिए ये पावर ही तो है, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ ये पूरा, ठीक है। ये इसके आगे क्या लिखेंगे, लॉग लॉग ई, यही तो लिखेंगे, इसका बेस भी ई ही होता है, हमेशा ई ही होता है, ठीक है। तो ये लॉग जब बेस आपका और यहाँ भी ई था तो दोनों सेम हो गए, तो वैल्यू क्या हो जाएगी वन। तो वन हमने यहाँ पे इसीलिए लिखा नहीं है, सिर्फ यही लिखा है, ठीक है, आप लोग कंफ्यूज नहीं होंगे। ये लॉग बेस ई और ई की वैल्यू वन होती है तो इस वजह से नहीं लिखा है, ठीक है, log e base e value one, ठीक है। अब यहाँ देखिए पावर आगे आ गई three by two, three by two आगे आ गई, और फिर यहाँ भी log M H upon M E, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है क्योंकि यहाँ पर बेस सेम नहीं है, ठीक है, तो इस वजह से वैल्यू वन तो हो नहीं सकती, तो पूरा नोट किया है, ठीक है, समझ में आया इतना। आगे देखते हैं, चूँकि इलेक्ट्रॉन के प्रभावी द्रव्यमान और कोटर के प्रभावी द्रव्यमान बराबर है। अभी आपने देखा क्या बताया था अभी आपको यहाँ पे, निज अर्धचालक के लिए इलेक्ट्रॉन और कोटर का सांद्रण परस्पर बराबर होता है, समान होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एम एच बराबर एम ई हो जाएगा कि नहीं, उसके जो जो उसका प्रभावी द्रव्यमान है, ठीक है, मास है, वो इक्वल होगा, ठीक है, इफेक्टिव। तो यहाँ पे एम एच बराबर एम ई, मतलब जो होल के लिए है वही इलेक्ट्रॉन के लिए है, होल मीन्स कोटर, ठीक है। तो यहाँ पे जब एम एच बराबर एम ई यहाँ पे आप रखेंगे तो M H upon M H लिख लीजिए या M E upon M E रख लीजिए, तो दोनों कट जाएंगे, वैल्यू क्या आएगी वन, तो लॉग वन हो गया, ठीक है।
यहाँ पे देखिए फिर क्या किया, यहाँ से टू ई एफ बराबर इधर क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, लॉग वन ज़ीरो, ठीक। तो यहाँ से ज़ीरो रखेंगे जब आप, देखिए मैं रख के बता देती हूँ, two E F minus E C minus E V बराबर ज़ीरो। तो आप देखेंगे टू ई एफ बराबर क्या हो गया, E C plus E V, और ये वाला टू अपॉन में इधर आ गया। देखिए यही वाला फॉर्मूला आ गया कि नहीं आ गया ना, समझ में आया, बहुत ईजी सा है, यही वाला फॉर्मूला आ गया, E F equal to E C plus E V point two, ठीक है, इतना आ गया होगा। अब आगे देखते हैं। अतः स्पष्ट है कि निज अर्धचालक में फर्मी ऊर्जा स्तर संयोजी और चालन बैंड के ठीक मध्य में होता है। आपको पता है ये क्या क्या है, संयोजी और, और चालन बैंड के ऊर्जा स्तर थे, ठीक है, ये ठीक ई सी और ई वी आपको पहले बताया था। तो जब ई सी और ई वी ये थे तो आपको ये भी हम बता चुके हैं कि अभी आपको बताया कि बराबर होते हैं, तो आपको पता है मीन वैल्यू जब भी किसी की, जैसे हमने कहा दो और तीन का मीन वैल्यू बताओ, तो आप क्या करेंगे, दो प्लस तीन बटे दो, इनको जोड़ के आधा कर देते हैं। तो यहाँ भी ई सी और ई वी को जोड़ के आधा किया हुआ है ई एफ निकालने के लिए, और ई एफ क्या है, फर्मी ऊर्जा स्तर है, तो ये संयोजी और चालन बैंड के ठीक बीच में होता है, ये बता रहा है। जब इसका आप ग्राफ खींचेंगे तो उसके ठीक बीच में ये आएगा, ठीक है, कौन, ई एफ, ठीक, फर्मी ऊर्जा स्तर चालन बैंड और इलेक्ट्रॉन बैंड के दोनों के बीच में। फर्स्ट में आपने फर्स्ट ईयर में आपने ये पढ़ा होगा, ठीक है, और शायद बनाया भी हो आ, मतलब डायग्राम, ठीक है। अगर आपके में ज़रूरत होगी तो हम बनवाएंगे, वरना नहीं बनवाएंगे, आप अपना समझ सकते हैं, ठीक है। अब द्रव्यानुपाती क्रिया का नाम ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। निज अर्धचालक के लिए हम जानते हैं, क्या जानते हैं भाई, चालन बैंड में इलेक्ट्रॉनों की संख्या संयोजी बैंड में कोटरों की संख्या के बराबर होती है, जिसे निज जिसे निजवाहक सांद्रण भी कहते हैं, ठीक है। अभी आपको बताया था चाल निज अर्धचालक में क्या होता है, अभी ऊपर वाले में भी जब आपको फर्मी ऊर्जा स्तर दिखाया तब भी आपको ये बताया कि निज अर्धचालक में चालन बैंड में इलेक्ट्रॉन और संयोजी बैंड में कोटरों की संख्या बराबर होती है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जिसे निज वाहक सांद्रण भी कहा जाता है। और रिप्रेजेंट किससे करते हैं, एन आई से रिप्रेजेंट करते हैं। ये देखिए एन आई बराबर एन बराबर पी यहाँ भी लिखा था, ये यहाँ भी लिखा, ये किसके लिए होता है, तो ये निज अर्धचालक के लिए होता है। अतः निज अर्धचालक, ये एस सी जो लिखा हुआ है, आप लोग जो एस एस सी देख रहे हैं ये है सेमीकंडक्टर, ठीक, मतलब अर्धचालक है। यहाँ जहाँ कहीं भी आपको ऐसे लिखा लिखा दिख जाए आप समझ जाइएगा ये सेमीकंडक्टर लिखा हुआ है, ठीक है, मैंने शॉर्ट फॉर्म यूज़ की है। अतः निज अर्धचालक, ठीक है, सेमीकंडक्टर मीन्स अर्धचालक के निज वाहक सांद्रण को, सांद्रण मीन्स कंसंट्रेशन को एन और पी दोनों मानों के संगत प्राप्त किया जा सकता है। N I into small N I is equal to N P, तो N I square is equal to N P. N I बराबर कितना हो जाएगा, जब इधर से स्क्वायर हटेगा इधर रूट आ जाएगा, ठीक है, समझ गए ना। अर्धचालक में एन आई बराबर ये ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ एन आई बराबर एन बराबर पी, तो दोनों इक्वल हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे तो इनका स्क्वायर हो जाएगा। ये पी इधर थोड़ा सा, ये एन और पी ऐसे है, ठीक है, तो एन आई बराबर रूट under root N P ऐसे लिखिएगा, ठीक। अब देखिए हमने यहाँ पे पहले निकाल चुके हैं, ये वैल्यू रख दी यहाँ पे उठा के एन की और पी की, ठीक है। जब वैल्यू रखी एन आई बराबर एन बराबर पी, आ, नहीं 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 सॉरी, ये पी इंटू में ही है, ये पी थोड़ा सा छोटा हो गया, दोनों इक्वल में है एन और पी ऐसे, ठीक है, ये एन पी ऐसे लिख लीजिए, ठीक है, दोनों इक्वल में है, ठीक। तो आप देखिए दोनों की वैल्यू रखी एन इलेक्ट्रॉन के लिए, कोटर के लिए जो अभी पहले निकाली थी, चालन में इलेक्ट्रॉनों का सांद्रण और कोटर का सांद्रण, दोनों वैल्यू रख दी एन आई बराबर निकालने के लिए। अब देखिए द्रव्यानुपाती नियम ही यही है, तो अब दोनों रख दी। अब टू और ये टू, एक टू बाहर निकल आएगा निकल आएगा, ये पूरा टर्म ये पूरा टर्म दो बार है, तो आपको पता है जब भी रूट में कोई चीज़ दो बार लिखी होती है तो उसको एक बार बाहर निकाल लेते हैं रूट के। तो यहाँ से ये ये वाला टर्म और ये वाला टर्म दो बार था, इसको भी निकाल लिया, ठीक है। और देखिए यहाँ से एम ई और एम एच को हमने अलग लिख लिया निकाल करके, ये वाला टर्म इधर से गायब करा, इधर से गायब किया, मान लो इतना टर्म कॉमन ले लिया, तो इधर अंदर कितना बचा, एम ई की होल पावर थ्री बाई, यहाँ भाई ये अंदर बचेगा ना, देखो मैं यहाँ पे लिख रही हूँ, इधर कितना बचा, क्योंकि एम ई और एम एच दोनों में कॉमन नहीं है, ध्यान दीजिएगा, सिर्फ इतना टर्म कॉमन है कि एम ई और एम एच अगर हटा दें तो एम ई को हमने बाहर लिख लिया कितना, power three by two three by two और एम एच की whole power three by two, ठीक है, ये रूट में ही रहा। आपको पता है रूट की वैल्यू कितनी होती है, रूट की वैल्यू होती है वन बाई टू। तो देखिए यहाँ थ्री बाई फोर कैसे हुआ है, जब हम लोग इसकी इसकी जगह ऐसे करके लिख दें, रूट ना लगाएं और हम इसके ऊपर पावर लिख दें वन बाई टू, ठीक है, लिख देना वन बाई टू, तो आपको पता है थ्री बाई फोर हो जाएगी, हो जाएगी या नहीं, तो वही यहाँ पे पावर डायरेक्ट मैंने थ्री बाई फोर लिखा हुआ है, ठीक है। और यहाँ से देखिए E F E F cut जाएंगे, जब हम लोग इसको यहाँ से ये ई की पावर ये ई की पावर एक जैसे करेंगे, जैसे टू की पावर थ्री हो, थ्री टू की पावर माइनस फोर हो, तो दोनों को टू की पावर थ्री माइनस फोर ऐसे लिखते हैं, वैसे ही इनको साथ में लिखा तो E F E F cut गया, ये बचा, ये लिख दिया अपॉन के टी हो गया, ठीक है। सिंस हम जानते हैं ई जी बराबर ई सी माइनस ई वी होता है, तो हम लोग इसको यहाँ पे यूज़ करेंगे। ई जी बराबर ये फॉर्मूला होता है, नोट कर लीजिएगा नहीं पता हो तो, ई जी अपॉन के टी हो गया minus E G upon K T, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक चीज़ गायब करी है, ये होता है दरअसल यहाँ पे टू भी होता है अपॉन में, ठीक है, हम्म टू होता है, ठीक है। तो टू तो है नहीं, तो टू के टी आएगा यहाँ पे, E G upon E T, हाँ। और एक चीज़ देखिए यहाँ पे E V minus E C लिखा हुआ है, E V minus E C, लेकिन फॉर्मूले में क्या होता है E C minus E V, अगर यहाँ से कॉमन ले लें माइनस तो E C minus E V upon K T हो जाएगा, हो जाएगा या नहीं, हो जाएगा ना, तो इधर से यहाँ से ये टू इधर आएगा अपॉन में, ठीक। तो यहाँ जब वैल्यू रखेंगे तो E G upon two K T हो जाएगा, ठीक है। तो E G upon two K T यहाँ पे वैल्यू रख दी और इस पूरे को ए मान लिया है हमने। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये पूरा जो टर्म ऊपर वाला था इनको ए मान लिया, यहाँ पे लिखा भी है where A is equals to this. Then हमारा ये आ गया, तो हमको पता चल गया एन आई किसके प्रोपोर्शनल है, टी की पावर थ्री बाई टू के, और एन आई प्रोपोर्शनल है E G upon two K T के, ठीक है। तो इतना हो गया, आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे पी टाइप बाह्य अर्धचालक में फर्मी ऊर्जा, ठीक है। तो ये उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आ गया होगा और आप लोग इसे सॉल्व भी करेंगे। आगे अगर लगातार ऐसे ही हम आपके लिए वीडियोस लाते रहें तो इसके लिए आपको बस छोटा सा काम करना है, आपको जो है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अगर अभी तक तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी जितने भी आपके फ्रेंड्स ग्रुप्स हैं उन सब में इस वीडियो को शेयर भी करना है, ठीक है, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे कि आप लोग देख रहे हैं, कुछ फ़ायदा हो रहा है और आप लोगों का भी अच्छे से पढ़ाई चलती रहे, है ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।